आज ही सब्सक्राइब कर दें मेरी चानल ब्यूटी एंड हाल्थ टिप्स को और साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए लेटेस्ट वीडियो के अपडेट पाने के लिए और ये बिल्कुल फ्री है हाई एवरिवान वेलकम तु माई चानल ब्यूटी एंड हाल्थ रेप्स कैसे हैं आप सब दोस्तो आपने बहुत सारे मेरे वीडियो देखे होंगे वजन को कम करने के लिए वेट लॉस ड्रिंक देखे होंगे वेट लॉस पाउडर देखे होंगे टॉनिक देखे होंगे तो आज जो मैं चीज बता रही हूँ वजन को कम करने के लिए दोस्तों बहुत ही सिंपल है क्योंकि सारी चीजें जो हैं हर किसी के पास अवेलिबल नहीं होती है तो एक सिंपल सा सोलोशन है गाईज कि पानी तो देखो भवान की दीवी देन है पानी हर जगा पर अवेलिबल ह और हर कोई पानी पी सकता है खूब ठीक है तो वैसे तो नॉर्मल जो है पानी पीना बहुत अच्छा रहता है आठ से दस गिलास दो रूटीन में पानी पीने ही चाहिए लेकिन आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि मोटापा घटाने के लिए गरम पानी जो है वो आपको आज की वीडियो में पता चलेगा लेकिन उससे पहले आप जान लीजी कि अगर आप चानल पर नए है तो चानल को पहले सब्सक्राइब कर लेजी और साथ में बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको सारे लेटेस्ट वीडियो के अपडेट मिलते रहें फ्रेंड्स गरम पानी पीने से हमारी शरीर को बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स मिलते हैं ना किवल ये मुटापे को कम करता है गरम पानी बलकि सासा शरीर से बहुत सारी बिमारियों को ठीक करने में हेल्पफुल रहता है पहला तो मैं आपको बता देती हूँ कि पीना कैसे चाहिए यानि कि गरम पानी कैसे पीना चाहिए इसका सबसे अच्छा तरीका यह है कि पानी को अच्छे से गरम कीजिए फुल तेज गरम कीजिए Luke warm water नहीं बोल रही हूं मैं गुनगोना पानी नहीं बोल रही हूं तेज गरम पानी बोल रही हूं जैसे आप चाय पीते हो न उसी तरह से चाय जितना गरम कीजिए पानी को और सिप सिप करके पीछे और बैट कर ही पानी पीना है खड़े हो कर आपने कभी भी जिन्दगी में पानी नहीं पीना अगर आप सुअस्त रहना चाहते हो जो लोग खड़े हो के पानी पीते हैं जाए ठंडा पीते हैं या गरम पीते हैं उनके घुटनों का दर्द जो है वो जिन्दगी में कोई भी डॉक्टर ठीक नहीं कर सकता तो अभी से जो यंग्स्टर है मैं उनको specially बोलना जाती हूँ कि बैठ कर पानी पीजिए पूरी लाइफ पड़िए आपकी अगर आप अपने घुटनों के दर्द से बचना चाहते हैं हमेशा बैठ कर पीना चाहिए पानी तो दोस्तों चाही की तरह सिप सिप करके पीना है पानी इससे आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट पिलेगा अगर आप सिप सिप करके गरम पानी पीते हैं तो बाडी जो औरगन होते हैं बाडी के अंदर वो अच्छे से काम करते हैं अगर आप सिप सिप करके पानी पीते हो अच्छे से वर्क करते हैं बाडी फिट और फाइन रहती है गरम पानी पीने से ब्लड वेसल्स इनकी नसों में जो ब्लॉकेज हो जाती है वो भी open up हो जाती है जिससे खाना अच्छे से digest हो जाता है गले की खराश है टॉंसिल्स की प्रॉब्लम है इनको भी गरम पानी हील करता है ठीक है ना गरम पानी गला खराब कफ कॉल्ड होने पर भी डॉक्टर सजेस्ट करते हैं गरम पानी पीओ साथ साथ मेडिसन लो तो आपको जल्दी रेजल्ट मिलेगा तो गरम पानी जो है आपके गले के लिए the best माना जाता है जैसे कि आगे winter season आ रहा है तो गले की प्रॉबलम जादातर लोगों को बच्चों को बड़ों को हो जाती है गरम पानी पीना स्टार्ट करतीचे दोस्तो बैड कॉलेस्ट्रोल को भी बॉडी से खतम करता है गरम पानी क्योंकि बैड कॉलेस्ट्रोल जो है न वो बॉडी में फैट को बढ़ाता है बैड कॉलेस्ट्रोल आपकी शरीर के अंदर वजन को बढ़ाएगा गंदगी गरम पानी किडिनी लिवर को भी प्युरिफाई करता है फिल्टर करता है किडिनी लीवर भी अच्छे से वग करने लगते हैं अगर आप गरम पानी पीना चार्ट कर देते हैं और के टिनि लिवर एगल की इस वाज़न पीन के लिए बहुत जयादा ज़रूरी है धोस्तों ज्यादा ताम जाम में पढ़ने की बजाए अगर आप गरम पानी पीना स्टार्ट कर देते हैं तो उसकी नेकदम से ग्लोइंग हो जाएगी wrinkles, aging, signs भी जो है वो reduce होना स्टार्ट हो चाहेंगे digestive system को इंप्रूव करता है गरम पानी गरम पानी अगर आप पीते हो डेली तो विशेले तत्वी यानिकि जो टॉक्सिंस होते हैं वो urine के माध्यम से बाहर आ जाते हैं पेट साफ रहता है पाचन तंतर मजबूत रहता है अब बात करते हैं दोस्तों कि गरम पानी पीना कब चाह पानी गिलास भर के पीना है फिर दोपहर को जब लंच किया तो उसके आधे घंटे के बाद आपने गरम पानी पीना है फिर जब डीनर किया तब आपने गिलास भर के गरम पानी का पीना है तो तीन बार गरम पानी दिन में पीना तो कमपल सरी है लेकिन इसके इलावा भी ज पढ़ कोशन करते कि कितने दिन में वजन कम होगा तो दोस्तों आप 8-10 दिन लगा टार बीना नागे करके देखो आपको खुद इम्प्रोवमेंट नगर आएगी कि आप खुद अपना वेट पहले देखिए कि कितना है फिर उसके बाद हफते दस दिन के बाद चेक कीजिए फिर आपको पता चल जाएगा कि कितना ज्यादा इंप्रोमेंट आपको मिलती है कि इतना बड़ी है रिजल्ट मिलेगा इतना फ्री का सॉलूशन है आपने कुछ भ और कॉमेंट करके बताना बिल्कुल भी मत भूलेगा कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है वोटसे फेस्बूक ट्वीटर पर ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और आप मुझे इंस्टाक्राम पर भी फॉलो कीजिए दोस्तों और सासाथ इंडियन वाइफ ओन और दोस्तों और सास्टा